नमस्ते ऑल। तो आज हम बनाएंगे samosa roll बहुत ही अलग तरीके से और बहुत ही स्वादिष्ट और जल्दी बनके तैयार होने वाला samosa roll, जिसके लिए आप एक बोल में पहले तो मैदा ले लें और मैदा आटा मिक्स कर सकते हैं आप। मैंने सिर्फ मैदा लिया हुआ है। इसमें मैं टू टीस्पून नमक डाल रही हूँ, Ajwain और जीरा डालूंगी इसमें मैं। Ajwain और जीरा के साथ ही मैं इसे मिक्स करके थोड़ा सा हल्का गरम तेल डाल के मैं इसका मोयन रेडी करूँगी। एंड इसे अच्छे से मोयन देने के बाद मैं इस आटे को अच्छे से गूंथ लूँगी। तो मोयन बहुत अच्छे से दीजिए तभी क्रिस्प बनेगा। और साथ ही थोड़ा सा पानी डालकर आटा गूंथ कर कम से कम 20 से 25 मिनट तक छोड़ दें। तो इस तरह से ढक के आपको आटे को रख देना है। अब हम स्टफिंग तैयार करेंगे, जिसके लिए ऑयल ऑयल में आप जीरा, धनिया, राई, पंच फोड़न आप ऐड कर सकते हैं। बारीक कटी हुई लहसुन ऐड करना है, ज़्यादा लहसुन लें एंड साथ ही करी पत्ता ऐड करें, बारीक कटी हुई मिर्च ऐड करें, दो से तीन हरी मिर्च ऐड की है मैंने एंड एक बारीक कटी हुई प्याज ऐड की है मैंने। इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन ब्राउन कर लेना है एंड इसमें थोड़ा सा लेमन स्क्वीज़ करना है। इसके बाद सारे मसाले ऐड करेंगे, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा garam masala. इसके बाद हम इसमें उबाले हुए आलू को ऐड कर देंगे और आलू को अच्छे से मैश करना है। बहुत ज़्यादा आलू एकदम पका हुआ नहीं होना चाहिए, 95% आलू को पकाइए और उसे अच्छे से मैक्स मैश करिए एंड इसमें फिर नमक ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके धनिया की पत्ती के साथ गार्निश करेंगे और इसे ढक के रख देंगे। अब हम आटे को लेंगे। आटा जो है वो हमारा रेडी हो चुका है। तो आटे को हम छोटी-छोटी लोई बनाएंगे। ध्यान रहे ये मैदा जो है वो थोड़ा रबर जैसा होता है, सो आपको थोड़ा सा मेहनत लगेगी इसमें, बट छोटी छोटी लोई आपको तैयार करनी है। और जितनी बड़ी रोटी आप बनाएंगे उतना लोई आप रख सकते हैं। तो मैंने इतना बड़ा रोटी बनाया है। इसमें मैं छोटी सी एक बोल रख रही हूँ। आप प्लास्टिक का या कटोरी या जो भी आपके पास बोल है वो रखिए बीच में, और जो हमने स्टफिंग तैयार की थी उसे साइड साइड के चपाती में लगा दीजिए। तब इस तरह से दो इंच के डिस्टेंस पे आप चपाती को बीच बीच से कट कर लीजिए और कट करने के बाद हमें इस कटोरी को निकाल लेना है। इस कटोरी को निकालने के बाद जो एक एक सेक्शन है उसे इस तरीके से रोल करना है। बहुत ध्यान से धीरे धीरे रोल करें, नहीं तो टूट सकता है। तो इस तरह से देखिए मैंने रोल कर दिया है। अब हमारा आ, अलग से एक बोल में मैदा लें, पानी लें और उसमें ये जो रोल है ऐड करें एंड then हम डीप फ्राई करेंगे। तो तेल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था और फिर मैदे वाले पानी में इस रोल को ऐड करके मैंने डायरेक्टली फ्राई कर लिया है। सो इस तरह का गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए तब समझिए आपका क्रिस्पी samosa रेडी है। तो नाश्ते में तो बहुत अच्छा लगता है, चाय के साथ आप लीजिए या फिर मतलब आप कैसे भी ले सकते हैं, बहुत यमी नाश्ता है। ट्राई करके बताइएगा मुझे कमेंट करके, मैंने इतने सारे बना लिए हैं। और यस गाइस, वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बनाकर बताइएगा आपको कैसा लगा। Thank you so much for watching guys, take care, bye bye, do subscribe.